उनके खुद के लोगों को समझाने के लिए भी उनको Gandhi का माध्यम करना पड़ रहा है। ये उनके लिए सबसे खतरे की बात है और वो इसे ख़त्म करना चाहते हैं।
नमस्कार तुषार जी, आपकी पैदाइश गाँधी जी की हत्या के 12 साल के बाद हुई और आपने पूरे भारत हिंदुस्तान को एक बदलते चेहरे से देखा है।
हम्म।
तो गाँधी जी अगर आज होते तो क्या कहते, क्या करते, क्या सोचते?
बापू अगर आज होते तो ये हालात नहीं होते, क्योंकि बापू, मैं कन्विंस्ड हूँ क्योंकि बापू इस कगार तक रुकते नहीं कि जो हालात यहाँ तक पहुँचे वहाँ तक वो रुकते नहीं।
ये आपको लगता?
उन, उन्होंने इसके जो सिम्टम्स होते हैं वो पहले ही पहचान लिए होते और उनकी आदत के मुताबिक वो सिम्टम्स पे काम करना शुरू कर देते कि कहीं ये जाके कोई महारोग ना बन जाए। तो ये फ़र्क था उन, उनकी काम करने की शैली में और उसमें, और जो उनकी परख थी वो पहचान जाते थे कि अगर समाज में हमें ऐसे प्रवाह दिखना शुरू हो रहे हैं तो इनका नतीजा क्या होगा। हमारे जैसी विचारधारा के लोगों ने हमेशा अपने आप को ये दिलासा दिया कि ये कुछ थोड़ी बहुत चीज़ें हो रही है, इस, ये समस्याएँ हैं का छोटी है और ये टिक नहीं पाएगी।
समस्याएँ सीमित है,
अपने आप में तो बहुत छोटी-छोटी चीज़ें होती थी, लेकिन हम ये नहीं सोच पाए कि ये सारी एक साथ मिलाकर कितना बड़ा नतीजा लाने वाली थी। और यही कारण है कि आज हमें फिर से ये पूछना पड़ रहा है कि अगर गाँधी जी होते तो क्या हमारी, उनका, उनके रिएक्शन क्या होती।
क्या होते?
हमने ये समझना चाहिए कि बापू रिएक्ट नहीं करते थे, वो प्रोएक्टिव होते थे और सदैव कार्यरत रहते थे।
प्रोएक्टिव twenty four hours, three sixty five days.
24 hours alert रहते थे और वो कार्यरत रहते थे कि ताकि जो सिम्टम्स देख रहे हैं वो उनका रोग में परिणाम ना हो।
ये बहुत आपने अहम चीज़ की कि सिम्टम्स पहचान कर उसके बाद आप हम लोग यहाँ तक पहुँचे हैं। तो मैं अपने खुद के 30-35 साल की जो पब्लिक लाइफ है उसमें बात करती हूँ कि सिम्टम जो हमने देखे, पहचाने, नफ़रत, एक शक शुबा की नज़र एक दूसरे में पैदा करना, झूठ और गलतफहमी को सच बनाने की कोशिश, मतलब बदल के फैलाना समाज में, और ये बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया और एक एक दिन ऐसे भी आ गया, अभी नहीं, मैं बयानवे तिरानवे की बात कर रही हूँ, जब वो पूरे नफ़रत भरी जो चीज़ें थी वो लेजिटिमाइज़ हो गई और रथ यात्रा के दरमियान लेजिटिमाइज़ की गई आडवाणी जी ने,
बिल्कुल। आप देखिए, हम लोग ये भी सोचते हैं कि वो रथ यात्रा के बाद ये सब हुआ, आडवाणी जी ने जो किया उसके बाद हुआ। मैं मानता हूँ कि ये जो प्रक्रिया थी उनकी वो 47 से कार्यरत है।
उसके पहले भी थी,
सैतालीस से बंटवारे के बाद बंटवारा उनके लिए एक सोने की चिड़िया बन गया था।
बंटवारे विभाजन के बाद।
और उन्होंने तब से इसके बारे में, सबसे पहले उन्होंने बापू की हत्या के बारे में झूठ फैलाना शुरू किया और लोगों को ये कन्विंस करना शुरू किया कि बापू की हत्या ज़रूरी थी और नथुराम ने राष्ट्रभक्ति का कार्य किया।
ये ज़रूरी था।
और अब तो सांसद कहती है कि वो राष्ट्रभक्त था, देशभक्त था।
तो आपकी सांसद कह रही है, भोपाल की सांसद कह रही है।
अभी मैंने दो अक्टूबर का एक कार्यक्रम देखा जहां Mahatma Gandhi की जय करते हुए जो BJP वाले थे वो उसी सेंटेंस में नथुराम गोडसे को देशभक्त भी बोल रहे थे। तो हम इस मकान तक पहुंच गए हैं अभी कि ये दोगलापन ऑफिशियल और एक्सेप्टेबल हो गया है। तो ये उन्होंने शुरुआत 47 से की, जब से हमें आज़ादी मिली, बंटवारा हुआ, उसके बाद उन्होंने बापू की हत्या करवाई और उसके बाद से जो उन्होंने प्रचार किया उसमें सबसे पहली नाकामयाबी हम जो अपने आप को गांधीयन कहते हैं उनकी थी कि हम दूसरा गाल आगे करते ही रहे, उनकी थप्पड़ों पे थप्पड़ खाते रहे और दूसरा गाल आगे करते रहे और अपने आप को बहुत महान समझते रहे कि देखो हम Gandhi के कितने अच्छे चेले हैं कि हम थप्पड़ खाए ही जा रहे, खाए ही जा रहे। उसमें ये नतीजा हुआ कि एक पूरी दो पीढ़ियां ऐसी आज हिंदुस्तान में हैं जो उस झूठ को सच मानती है। तो पहले झूठ का प्रचार हुआ, उसके बाद द्वेष का प्रचार किया गया तुष्टीकरण के नाम पे, उसके बाद घृणा को फ्रंट लाइन पे लाके घृणा पैदा की गई और घृणा एक बार पैदा हो जाती है उसके बाद तो हैवानियत ही होती है, उसके बाद इंसान तो मर ही जाता है। तो ये स्टेप्स में उन्होंने बहुत ही आ, समझ बूझ के उनकी जो एजेंडा था उसको इम्प्लीमेंट किया।
आपने बहुत अच्छे से समझाया कि अभी चौरानवे साल हो रहे हैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को, और दो हज़ार चौबीस में तो पच्चीस में तो उनके सौ साल पूरे हो जाएंगे और उन्हीं की सरकार रहेगी उस वक्त।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो तो ये जो एक उनका समाज में काम करने का तरीका और राजनीतिक तरीका को एक तरह का सामाजिक काम बताकर पूरे हमारे संवैधानिक राष्ट्र को एक हिंदू राष्ट्र में बदलने का और उसके जो भी नतीजे हो और एक भय का वातावरण, हिंसा का इस्तेमाल, पहले हमारे हम दंगा कहीं कह सकते थे, इक्कीस तक दंगे होते थे, उसके बाद पोग्राम होने लगे, एक तरफे हिंसा होने लगी हमारे अल्पसंख्यकों के खिलाफ, चाहे वो मुसलमान हो या सिख भाई बहन हो, और उसके बाद करते करते गुजरात का नर्स जनसंहार हुआ और अभी लिंचिंग हो रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
और लिंचिंग को लेकर जैसे विजयदशमी दशहरा दिन, दशहरा के दिवस पर जिस तरह की तकरीर हुई संचालक की, वो भी एक बहुत बड़ी चिंताजनक चीज़ है।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि हमने उसको इसी तरह से देखना चाहिए कि उन्होंने इस लिंचिंग का समर्थन किया है और ये बात हमारे लिए बहुत चिंता का विषय होना चाहिए कि जिस लिंचिंग के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ने आदेश किए हैं तो भागवत साहब का जो बयान है वो कहीं जाके सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले को भी गद्दारी का फैसला कह रहे कि वो फैसला भी हमारे राष्ट्र को बदनाम कर रहा है। इसकी नोट होनी चाहिए। हम चुप नहीं रह सकते क्योंकि हाँ मैं मानता हूँ कि लिंचिंग से राष्ट्र की बदनामी हो रही है दुनिया भर में, पर लिंचिंग के खिलाफ काम करने से नहीं हो रही, लिंचिंग होने के कारण हो रही है। अगर भागवत साहब ये नहीं समझ सकते हैं तो इनको ये ज्ञान देना ज़रूरी है कि उनकी समझ ठीक हो, पर यह ज़रूरी है कि ये राष्ट्र को समझे कि लिंचिंग के खिलाफ काम करना गद्दारी नहीं है, लिंचिंग करना गद्दारी है।
तुषार जी, गाँधी जी की क्या बात है जो उनके डिट्रैक्टर्स को इतनी खटकती है?
मुझे लगता है सबसे ज़्यादा जो बापू का एक गुण था जिससे ये लोग बहुत परेशान हैं कि वो ये था कि कोई बापू से अछूता नहीं रह सकता था। आप चाहे उनकी स्तुति करो, चाहे उनकी घृणा करो, लेकिन उनको नज़रअंदाज कोई नहीं कर सकता, आज भी नहीं कर सकता। जब जी चाहा तो मुखौटा उनका उठा लिया, जब जी चाहा तो गाली दे दी, जी चाहा तो उस उनके हत्यारे की पूजा कर ली।
स्वच्छ भारत अभियान चला दिया।
हाँ, और बापू को झाड़ू भी बापू के हाथों में ही देना पड़ता है। अब खुद के हाथों में जब झाड़ू लगाते हैं तो कोई मानता नहीं है कि स्वच्छता कर रहे हैं, वो बापू के हाथ का झाड़ू देखते हैं। ये जो बात है, ये जो बात है कि उनके खुद के लोगों को समझाने के लिए भी उनको Gandhi का माध्यम करना पड़ रहा है, ये उनके लिए सबसे खतरे की बात है और वो इसे ख़त्म करना चाहते हैं। ये जो धारणा, उसके बाद तो बापू की कई और दूसरी चीज़ें थी जिससे उनको खतरा लगता था, क्योंकि आज भी जब उनका नया राष्ट्रपिता उनको मिल गया है तब भी वो रिटायर्ड राष्ट्रपिता से इतने डरते हैं, क्योंकि वो रिटायर्ड राष्ट्रपिता की का समर्थन आज भी ना सिर्फ राष्ट्र में पर पूरी दुनिया में मिल रहा है।
अंतर्राष्ट्रीय से, अंतर्राष्ट्रीय स्तर।
और इस ये उनको खटकता है कि जब विदेश जाते हैं तो उनको पता चलता है कि भारत की एक ही पहचान है और वो Gandhi है। तो अपनी पहचान के लिए भी उनको ये कहना पड़ता है कि भाई वो राष्ट्रपिता था, अब मैं हूँ। तो ये भी नहीं कहा जा सकता कि भाई उनको इग्नोर करके मुझे करो।
तो आप जब चलते हैं, चाहे जलगांव हो, चाहे केरल हो, चाहे कहीं पे भी आप जाते हैं अपने काम से, Gandhi फाउंडेशन से आप जुड़े हुए हैं, आपने स्थापित भी किया है, तो आपको किस तरह का रिस्पांस मिलता है? और आप अभी भी इतने सालों के बाद आप इसी काम में लगे हुए बापूजी के एक तरह का लेगेसी फैलाने में, तो बहुत ड्राइव जो आप आप ये क्यों कर रहे हैं और आपको रिस्पांस क्या मिलता है?
देखिए, मेरा तो कारण यह है कि एक तो मैं उस आइडियोलॉजी का समर्थन करता हूँ, उसका मानने वाला हूँ। मैं, मुझे लगता है कि अगर हमारे राष्ट्र का अस्तित्व टिका रखना है तो वो गांधीयन आइडियोलॉजी पे ही टिक सकता है। वो ही एक ग्लू है जो इस राष्ट्र को जोड़े रख सकता है। इसलिए, और मैं उसको सब्सक्राइब करता हूँ, ना सिर्फ हिंदुस्तान के लिए लेकिन मानवता के लिए उसको सब्सक्राइब करता हूँ, इसलिए मैं उसमें काम करता हूँ। दूसरा, क्योंकि सब लोग मेरे अंदर सिर्फ मेरी लेगेसी देखते हैं, तो मेरा ये कर्तव्य भी बन जाता है कि मैं उस लेगेसी के लिए कार्य करता रहूँ। और सबसे ज़्यादा इसलिए मुझे लगता है कि मुझे ये काम करना है क्योंकि मैंने अपने आप को सिर्फ इस धारणा पे सीमित करके नहीं रखा कि मैं तो परपोता हूँ, मुझे क्या चैलेंज हो सकती है। मैंने अपने आप को उस नॉलेज से इक्विप किया है। तो आज भी जब मैं जाता हूँ, घूमता हूँ, तो सबसे ज़्यादा जो मैसेज मैं लेके जाता हूँ, जो बाला बापू के बारे में जो दुष्प्रचार किया गया है, जो गलत फहमियाँ समाज में उन्होंने व्यापित करो की है, उनके हत्यारों ने, जो हत्यारी आइडियोलॉजी है उसने, तो उसके उसको खंडन करके जो सत्य है वो उसका मैसेज मैं फैलाता हूँ। और तभी मुझे पता चल पता चलता है कि आज का जो जनरेशन है उनके लिए जो लोग बापू का कोई वो भक्ति का कोई नाटक भी नहीं करते, जो लोग अपने आप को बापू से इंडिफरेंट कहते हैं, उनके भी जो सारे प्रश्न होते हैं, उनका उन प्रश्नों का जो अस्तित्व है वो इसमें है कि वो तो Mahatma था, फिर उसने ये गलती कैसे की। तो एक जगह पे उनका एक उनकी एक आस्था दिखती है, तो मैं उस आस्था को उजागर करता हूँ उनके प्रश्नों का जवाब देकर। तो मैं ज़्यादातर जो घूमता हूँ वो नौजवानों के संगठनों में और उनसे बात करना ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, क्योंकि मैं मानता हूँ कि मेरी पीढ़ी तो निकम्मी पीढ़ी है, उनसे बात करने का कोई मतलब नहीं रहा।